हेलो दोस्तों, मैं हूं नीतू। स्वागत है आपको अपने यूट्यूब चैनल Juniors Science पे। तो दोस्तों आज मैं डिस्कस करने जा रही हूं क्लास 6 का विज्ञान बुक का Chapter-3 जो है तंतु से वस्त्र तक। चैप्टर का नाम क्या है? तंतु से वस्त्र तक। तंतु क्या है कि बहुत छोटे छोटे धागे, बहुत छोटे छोटे धागे से वस्त्र कैसे बनता है। तो I hope कि आप वस्त्र समझते होंगे ना, बहुत जितने भी क्लोथ्स जो हम लोग यूज़ करते हैं, जितने भी कपड़े जो हम लोग पहनते हैं उसको क्या बोलते हैं? वस्त्र कहते हैं। तो जो बहुत छोटे छोटे धागों रहते हैं ना, उससे वस्त्र तक बनने के प्रक्रिया पूरा इस चैप्टर में डिस्क्राइब किया गया है, पूरा बताया गया है कि एक बहुत छोटे छोटे तंतु से कपड़ा कैसे बनता है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ दिया गया है, यहाँ पे कुछ कहानी टाइप का दिया गया है। यहाँ पे दो स्टूडेंट है, एक पहली और दूसरा बूझो। इन लोग को क्या किए हैं कि इन लोग अपने स्कूल में एक विज्ञान प्रतियोगिता था जिसमें प्रथम पुरस्कार जीते हैं और इस पुरस्कार राशि से, पैसे से इन लोग क्या डिसाइड किए हैं कि अपने मम्मी पापा के लिए वस्त्र खरीदे, है ना, कपड़ा खरीदने के लिए सोचे। तो इन्होंने क्या किया, कपड़ा दुकान में गए। कपड़ा दुकान में जाने के बाद इन लोग बहुत उलझ गए, है ना, अलग अलग कपड़ा देखे तो उलझ गए। इन लोग को समझ में ही नहीं आया कि कौन सा कपड़ा कैसा है। तो इन लोग को दुकानदार है वो समझाया कि जो कुछ कपड़े हैं वो कैसे रहते हैं, सूती रहते हैं, और कुछ ऐसे कपड़े रहते हैं जो रेशम के रहते हैं। तो उनके पास और जो दुकानदार के पास क्या था, उन्हीं मफलर भी था, साल भी था और बहुत सारे रेशमी साड़ियाँ भी थे। तो पहली तथा बूझो बहुत एक्साइटेड हो गया, मतलब बहुत अत्यधिक खुश हो गया, है ना, मतलब उस जो बहुत ज़्यादा खुश हो गया है। और जब ये सारे कपड़े देखे तो बहुत खुश हो गया है। तो उन्होंने इन विभिन्न कपड़ों को क्या किया, स्पर्श किया, मतलब देखा, टच किया, फील किया, है ना, सारे कपड़े को। फिर इन्हें बहुत सारे यहाँ से जानकारियाँ भी प्राप्त कर लिए। फिर उन्होंने फाइनली में क्या खरीद लिया, अंत में ऊनी का मफलर और सूती के साड़ी खरीद लिए। किसके लिए? अपने पेरेंट्स के लिए, है ना। तो देखिए आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे एक दुकान है जहाँ पे बहुत सारे कपड़े के वैरायटी रखा हुआ है ना। कोई ऐसे कपड़े हैं जो ऊन के हैं, कुछ ऐसे हैं जो सूती हैं और अलग अलग तरह के कपड़े हैं। फिर जब ये कपड़े की दुकान के भ्रमण कर रहे थे, जब ये कपड़े की दुकान में थे तो आसपास में, अपने आसपास में क्या किए, बहुत सारे कपड़े को देखे, है ना। तो इन्होंने क्या देखा, देखिए बेडशीट देखे, है ना, हम लोग जो बेड पे बिछाते हैं उसको क्या बोलते हैं, बेडशीट बोलते हैं, वो देखे, कंबल देखा, पर्दा देखा, फिर मेजपोश जिसको हम लोग टेबल क्लॉथ बोलते हैं, तौलिया, फिर झाड़न, डस्टर और बहुत सारे कपड़े इन लोग ने देखे। और इन लोग क्या क्या कि जितने भी जो कपड़े थे इन लोग देखे, उसको क्या क्या इन लोग पहचान किया कि कपड़ा सूती का है कि ऊनी का है कि रेशमी है अथवा सेंसलिस्ट है है ना। ये सब कपड़े को उन्होंने क्या किया, देखा। और आप भी इसको क्या आप इन वस्त्रों को कुछ की पहचान कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। आप जितने भी जो कपड़े पहनते हैं ना उसको क्या कीजिए, उसको पहचानिए कि कौन सा कपड़ा है, सूती का है या रेशमी है या फिर जो भी है, आप इसे पहचानने का ज़रूर कोशिश कीजिए, है ना। फिर चलिए यहाँ से आपका चैप्टर स्टार्ट होता है। यहाँ से बिल्कुल एकदम ध्यान दीजिए। यहाँ पे क्या है कि वस्त्रों में विविधता, मतलब जो कपड़े रहते हैं ना उसमें वैरायटी। जैसे मैं अभी बताई थी कि कुछ ऐसे कपड़े रहते हैं जो क्या रहते हैं, रेशे के रहते हैं, ऊनी रहते हैं, सूती रहते हैं ना। तो ये जो कपड़े हैं वो क्या है कि अलग अलग वैरायटी के हैं। तो यहाँ पे कुछ क्रियाकलाप 1 में दिया हुआ है कि आपको एक दुकानदार, ये कपड़ा दुकान के पास जाना है, एक दर्जी के पास जाना है और वहाँ से क्या करना है कि आपको एक बहुत सारी जो कतरन रहता है ना, छोटे छोटे कपड़ा जो बच जाता है सिलने के बाद, तो उस कपड़ा को क्या करना है, आपको एकत्रित करना है। मतलब बहुत सारे कपड़े को आपको एक जगह पे एकत्रित करना है और उस एकत्रित करके आपको इस जो छोटे छोटे कपड़े रहते हैं उसको क्या करना है, उसको स्पर्श करना और उसको अनुभव करना। सबसे पहले आप उसको टच करो और उसको फील करो कि जो कपड़े हैं वो सूती के हैं या रेशमी हैं या ऊनी है या फिर सेंसलिस्ट है, या और कौन कौन से प्रकार के हैं और कौन कौन से प्रकार के। उसके बाद आपको क्या करना है, उसको लेबल करना। अगर आपको दिक्कत हो रहा है करने में तो आप किसका हेल्प ले सकते हैं, दर्जी का सहायता ले सकते हैं। क्या करना, आप अगल बगल में जो भी आपका दर्जी का दुकान है आप वहाँ जाइए, छोटे छोटे कपड़े लीजिए और उसको क्या कीजिए, टच कीजिए, फील कीजिए और वहाँ पे देखिए कि कौन से कपड़े सूती है, रेशमी है, और आप उसमें लिखिए कि जो कपड़ा है वो सूती है, रेशमी है। तो I hope कि क्रियाकलाप 1 आपको समझ में आ गया होगा। क्रियाकलाप 2 में क्या बताया गया है कि आपको क्या करना है, जो क्रियाकलाप 1 से जो कपड़े खरीदे हो, है ना, उस कपड़े से क्या करना है, आपको एक कपड़ा लेना है। जो भी आप क्रियाकलाप 1 में जो कपड़े देखे हो ना, उससे क्या करना है कि आपको एक कपड़ा सेलेक्ट करना है, चुनना है। फिर चुनने के बाद आप उस कपड़े के किनारे से क्या कीजिए, धागा निकालिए। जैसे हम देखिए यहाँ पे अभी हम फिगर दिखाते हैं। जैसे हम यहाँ आप देख पाते होगे कि क्या किया, एक कपड़ा सेलेक्ट किया है, है ना। इस कपड़ा सेलेक्ट करने के बाद क्या एक किनारा पकड़ा है और क्या कर रहा है, धागा को खींच रहा है, है ना। तो आपको क्या करना है, ऐसी एक कपड़ा लेना और उससे धागा को खींचना है। अगर धागा नहीं खिंचा रहा है तो आप पिन और सुई की सहायता ले सकते हैं। फिर आप क्या देखोगे कि जो धागा है वो धीरे धीरे बाहर खींचते आते हैं। बहुत इससे क्या होता है कि आप क्या देख पाते हो कि जो बहुत सारे जो धागे हैं ना, वो धागों से मिलके क्या बना हुआ है, वस्त्र बना हुआ है ना। आप यहाँ पे देख पाते हो कि बहुत सारे धागों से मिलकर क्या बन रहा है, वस्त्र बन रहा है। तो आपके माइंड दिमाग में तो आता होगा ना कि धागे कैसे बनते हैं। कभी आया है दिमाग में कि जो हम लोग कपड़ा पहनते हैं वो धागा कहाँ से आता है, धागे कहाँ से आते हैं। तो चलिए हम इसके बारे में भी डिस्कस करते हैं कि जो धागा है वो आता कहाँ से। फिर यहाँ पे क्या है कि तंतु, तंतु आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि आप इस फिगर में देखिए कि क्या हुआ कि यहाँ पे बहुत सारे धागे निकला है ना, धागा से कि क्या बना, कपड़ा बना। आप अब इसके बारे में सोचते होंगे कि ये धागा बना कहाँ से है ना, आया कहाँ से। तो ये जो धागा बना है ना, बहुत छोटे छोटे तंतु से बना, बहुत छोटे छोटे रेशों से मिलकर बना है। तो इस जो बहुत छोटे छोटे रेशों थे ना, उसको क्या बोला गया है, तंतु बोला गया है। I hope कि आपको तंतु समझ में आ गया होगा। तो इस क्रियाकलाप 3 में क्या बताया गया है कि आप एक धागा लो, वहाँ से जैसे आप निकाले थे उसको लो और अपने हाथ के हेल्प से, अपने अंगूठे और एक फिंगर के हेल्प से क्या करना है इसको, कि इसको स्क्रैच करना है ना। स्क्रैच करने के बाद आप क्या देखोगे कि यहाँ पे जो धागा है वो विखंडित हो जाता है, मतलब बट जाता है दो धागों में, दो छोटे छोटे धागों में। तो ये जो छोटे छोटे धागों में बढ़ जाता है, इसी को हम लोग छोटे छोटे को क्या बोलते हैं, तंतु बोलते हैं ना। ये छोटे छोटे इसको क्या बोलते हैं, तंतु बोलते हैं। फिर अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो आप कभी ऐसा एब्जॉर्ब किए हो, कभी ऐसा आप देखे होंगे, जैसे आपकी मम्मी लोग कभी अगर कुछ सीती है तो उसमें क्या करती है, सुई में डालती है ना धागा, तो अगर उन लोगों को नहीं दिखता है तो कभी आप लोगों को देती होगी कि इसको डालो ना सुई में, हमको नहीं दिख रहा है। तो जब आप कपड़े को, जब उस धागा को, सॉरी, जब आप उस धागा को सुई में डालते होगे तो क्या होता होगा कभी कभी कि वो जो सुई का धागा है ना वो दो मतलब सेपरेट हो जाता है, अलग अलग दो दो निकल जाता है, कभी तीन निकल जाता है, तो हम लोग को बहुत दिक्कत होता है उसको हटाने में, है ना। तो ये जो छोटे छोटे जो धागे थे, जो बहुत छोटे छोटे जो धागे निकले हैं, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, तंतु बोलते हैं। जैसे हम देखिए यहाँ पे डिफाइन किया गया है यहाँ पे कि धागे की ए दिखाई देने वाली पतली लाड़ियाँ भी और अधिक पतली लाड़ियों से मिलकर बनी होती है, जिन्हें तंतु कहते हैं। मतलब एक आपको धागा दिख रहा है, धागा में बहुत छोटे छोटे और धागे रहते हैं, उसको क्या बोलते हैं, तंतु बोलते हैं। तो जो वस्त्र किससे बना हुआ है, आप जो कपड़ा पहनते हो किससे बना हुआ है, धागों से बना हुआ है, जिसको हम लोग धागा बोलते हैं। अब ये जो धागा है वो किससे बना हुआ है, बहुत सारे तंतु से मिलकर बना हुआ है। मतलब जो छोटे धागे हैं वो किससे बना हुआ है, जो ये धागा है वो किससे बना रहता है, बहुत छोटे छोटे धागों से मिलकर बना रहता है, है ना। तो आपका दिमाग में ये भी आया होगा कि जो छोटे छोटे धागे हैं, छोटे छोटे जो हैं, ये कहाँ से आते हैं, तंतु आते कहाँ से हैं। तो चलिए हम बता दें कि तंतु आते कहाँ से। यहाँ से आपको पूरा कंसंट्रेशन देना है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है ना। तो अगर हम जो कुछ जो कपड़े पहनते हैं वो कैसे रहते हैं, सूती रहते हैं, जूट के रहते हैं, रेशमी रहते हैं, ऊनी रहते हैं, है ना। ये जो कपड़े हैं सूती, जूट, ये सब कहाँ से हमको मिलते हैं, तो कि कहाँ से मिलते हैं, पादप से मिलते हैं, प्लांट से मिलते हैं और हमको जंतु से मिलते हैं ना। तो इन्हें क्या बोलते हैं, प्राकृतिक तंतु बोलते हैं। तंतु बोलते हैं, क्या मिलते हैं, प्राकृतिक तंतु। ऐसे तंतु, ऐसे हमको ऐसा जो धागा जो हमको कहाँ से मिल रहा है, प्रकृति के द्वारा मिल रहा है। जैसे में सूती, जूट, रेशमी, ये सब जो हमको मिल रहे हैं कहाँ से, प्रकृति के द्वारा मिल रहा है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्राकृतिक तंतु बोलते हैं। जैसे में या तो हमको प्लांट से मिल रहा है पादपों के द्वारा, या तो हमको जंतु से मिल रहा है। जैसे में अगर हम बात करें जंतु के पादपों के उदाहरण के बारे में, तो जैसे में रुई और जूट, है ना। जूट का जैसे में प्लांट रहता है, जूट का जैसे में पौधा रहता है, फिर रुई का भी पौधा रहता है। तो ये सब हमको कहाँ से मिलते हैं? पादप से मिलते हैं। फिर अगर हम बात करें ऊन का, रेशम का, तो ये हमको कहाँ से मिलते हैं? जंतुओं से मिलते हैं। जैसे में आपने कभी सुना होगा कि जो बहुत सारे ऐसे जो हम लोग क्या करते हैं, जो भेड़ और ऊन, भेड़ और जो बकरी के जो उसका जो स्किन रहता है, उसका जो बाल रहता है, उससे हम लोग क्या बनाते हैं, बहुत सारे क्या बनाते हैं, ऊन बनाते हैं ना। आपकी मम्मी लोग कभी ऐसे बोली होगी कि क्या है कि भेड़ का, है ना, ये भेड़ का हेयर है जिससे हम लोग क्या बनाते हैं, ऊन बनाते हैं। तो ऐसा ना आप लोग कभी सुना होगा। फिर जैसे में अगर हम लोग बात करें खरगोश, आक, ऊँटों के जो बालों रहते हैं ना, उससे भी हम लोग ऊन बनाते हैं। तो जो रेशमी तंतु हैं, रेशम के कीट कुकुन से खींचा जाता है। आप लोग कभी रेशमी कपड़ा के बारे में सुना होगा। तो रेशमी कपड़ा क्या है कि जो रेशमी जो तंतु हैं, जो रेशमी धागे हैं, उनको कहाँ से मिलते हैं? एक जो कीट है ना, एक रेशम की कीट है, उसके जो एक लार्वा है जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, कुकून, है ना। तो एक कुकून से ही हम लोग को क्या मिलता है, रेशम मिलता है। वो क्या होता है कि जो कब उस कीट है ना, वो मर जाता है, फिर ये अपना एक लार्वा छोड़ता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, कुकून बोलते हैं। फिर इसी कुकून से हम लोग क्या बनाते हैं, तंतु, इसी को तंतु बोलते हैं। फिर इसी से हम लोग तागे बनाते हैं। फिर हज़ारों वर्ष का अगर बात करें, बहुत पुराना ट्रेडिशनल युग का बात करें, पहले के ज़माना का बात करें, तो हम लोग ज़्यादा करके प्राकृतिक चीज़ों का यूज़ करते थे। उसी प्रकार पहले जो थे वो क्या यूज़ करते थे, प्राकृतिक तत्वों को यूज़ करते थे। लेकिन अगर अब का बात करें तो अब तो पूरा क्या हो गया है, इतना टेक्नोलॉजी बढ़ गया है कि हम लोग बहुत सारे रासायनिक पदार्थों से, बहुत सारे केमिकल पदार्थों से हम लोग क्या बनाने लगे हैं, कपड़े बनाने लगे हैं, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेंसलिस्ट तंतु, सेंसलिस्ट तंतु, है ना, जिसको सिंथेसिस किया जाता है, बनाया जाता है ना, रासायनिक पदार्थों से, केमिकल से, उसको क्या बोलते हैं, सेंसलिस्ट। जैसे मैं कुछ एग्जांपल दिया, पॉलिस्टर, नाइलॉन, ये सब, है ना, ये कुछ उदाहरण है किसके, सेंसलिस्ट तंतुओं को। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा दो चीज़, एक प्राकृतिक, एक सेंसलिस्ट, है ना। तो एक ऐसे हैं जो प्रकृति के द्वारा मिल रहा है, जो नेचुरल है। दूसरा क्या है, सेंसलिस्ट तंतु है, जो हमको कहाँ से मिल रहा है, जो केमिकली बनाया जा रहा है ना, जो हम लोग के द्वारा जो बनाया जाता है। बहुत सारे फैक्ट्री आप देखे होंगे तो वहाँ पे क्या किया जाता है, केमिकल का यूज करके और कपड़े बनाए जाते हैं। तो I hope कि आपको ये दोनों समझ में आ। तो जैसे मैं अभी डिस्कस की थी कि कुछ पादप तंतु, जैसे में क्या था, रुई था, जूट था, है ना, ये क्या थे, पादप जंतु थे जो हमको प्लांट से मिले थे। अब आप जानते होंगे ना कि, अब आप जानना चाहते होंगे ना कि प्लांट है वो कैसे, कहाँ उगाया जाता है, कैसे हम लोग इससे जो है कि तंतु निकालते हैं, कैसे धागा निकालते हैं। तो आप चलिए हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं कि एक रुई से हम लोग कैसे कैसे धागा बनाते हैं। तो आपने बहुत सारी चीज़ों में रुई का यूज़ किए होंगे, जैसे में लैंप के बत्ती बनाने में यूज़ किए होंगे, फिर बहुत सारे जैसे में आप गद्दा भराई, तकिया भराई में भी आप लोग देखे होंगे। फिर तो आप लोग का दिमाग में आता होगा कि ये रुई आता कहाँ से है। तो चलिए यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि रुई आता कहाँ से है। तो रुई कहाँ से आता है, रुई को हम लोग कपास भी बोलते हैं ना। तो इसे खेतों में उगाया जाता है। ये आपको ध्यान में रखना होगा कि जो रुई का खेत होता है जिसको हम लोग कपास भी बोलते हैं, फिर एक कपास के पौधे वहाँ उगाए जाते हैं जहाँ की जो मट्टी रहती है वो कैसा रहता है, काली मिट्टी रहती है। और जलवायु, अगर वहाँ का जलवायु का बात करें तो बहुत ही गर्म रहता है, वहाँ का क्लाइमेट है वो बहुत ही गर्म रहता है। वहाँ पे हम लोग किसका खेती करते हैं, कपास का खेती करते हैं। आपको क्या करना है, एक राज्य को सिलेक्ट करना है जहाँ पे क्या होता है, खेती होता है किसका, कपास का। तो आप एक काम जरूर कीजिएगा, हम एक एग्जांपल दे देते हैं गुजरात, है ना। फिर जब यह कपास के जो पादप हैं वो क्या होने लगते हैं, जब बड़े हो जाते हैं, जब फल देने लगते हैं, तो वो फल को क्या बोलते हैं, कपास गोलक। क्या बोलते हैं, कपास गोलक। जब जो कपास का जो पौधा वो बड़ा हो जाता है और एक फल देने लगता है, जो कपास गोलक बोलते हैं, वो किसका आकार का रहता है, नींबू का, है ना, लगभग नींबू का साइज का रहता है। फिर जब यह पूरा बड़ा हो जाता है, पूरा परिपक्व हो जाता है, तो क्या हो जाता है, बीज टूट जाता है ना, पूरा टूट कर खुल जाता है। देखिए आप जैसे मैं यहाँ पे फिगर में देख पाते होगे कि जब क्या हो गया, बड़ा हो गया, तो ये क्या हो गया कि यहाँ पे एक मतलब फूट गया है ना, बिखर गया है। तो यहाँ पे क्या होता है कि नींबू का आकार का रहता है, जब यह पूरा परिपक्व हो जाता है तो बिखर जाता है। फिर इसमें क्या होता है कि बहुत सारे इसमें कपास के बीज भी प्रेजेंट रहता है। अगर ये आप देखोगे कपास की खेती में, तो जब यह फूट जाता है तो आपको सबसे पहले वाइट वाइट दिखेगा और उसमें बहुत से छोटे छोटे काले काले दाना भी आपको देखने को मिलेगा। तो क्या आपने ऐसा कपास खेत देखा है जो कपास चुने जाने के लिए तैयार हो जाता है? इस समय खेत कपास के परिफूलों से इनमें श्वेत हो जाता है। मतलब आप कभी ऐसा देखे हो कि जो कभी आप ऐसा फील्ड देखे हो जहाँ पे कपास का खेती किया जाता है, तो जब आप इसे देखो, जैसे मैं आप यहाँ पे देख सकते हो, है ना, बहुत सारे ऐसे राज्य रहते हैं जहाँ पे इसको उगाया जाता है। तो आप यहाँ अगर हम ये बात करें कि जो कपास है, अगर आप इसको देखोगे तो आपको ऐसा दिखेगा ना कि उसमें मतलब बिल्कुल स्नो के तरह ऐसा लगेगा कि पूरा कुहासा कुहासा भरा हुआ है। तो अब इसके पश्चात कपास के बीजों को कतकन जब द्वारा पृथक किया जाता है, इन्हें इस प्रक्रिया को कपास ओटना कहते हैं। क्या कहते हैं, कपास ओटना।
जब अगर आप कपास देख रहे हो उसमें क्या है कि काला काला क्या है, बीज प्रेजेंट है। अब उस बीज को निकालने के लिए, क्या किया जाता है, कपास कोटना किया जाता है ना, एक प्रोसेस है कपास कोटना। तो देखिए आप जहाँ पे एक देख पाते होंगे कपास कोटना, अगर आप ऐसी नॉर्मल भाषा में समझिएगा तो कॉम्बिंग करना, कंघी करना। तो क्या किया जाता है, बहुत सारे कपास रख लिया जाता है, एक बड़ा सा कंघी लिया जाता है और उसको कंघी किया जाता है। तो उससे क्या होता है कि जो काला काला जो दाना रहता है वो बाहर निकल जाता है, उसका जो बीज रहता है वो बाहर निकल जाता है। तो इसको क्या बोलते हैं, कपास ओटना। तो आपको ये बात याद रखना पड़ेगा, कपास ओटना, है ना। अगर आपको नॉर्मल भाषा में समझना तो आप बोल सकते हैं इसको कंघी करके निकाला जाता है, कॉम्बी करके। I hope कि आपको रुई समझ में आ गया होगा। फिर चलिए जैसे हम डिस्कस करते हैं यहाँ पे जूट के बारे में। तो जूट का क्या होता है, जूट का भी एक प्लांट होता है, जैसे जूट का भी एक पौधा होता है, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो अगर हम बात करें जूट का तो जूट का जो खेती होता है ना, अधिकतर हमारे कब होता है, वर्षा ऋतु में, जब रेनी सीजन रहता है, बारिश का मौसम रहता है तब। फिर भारत में बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जैसे में पश्चिम बंगाल, बिहार, असम, जहाँ पे क्या किया जाता है, जूट का खेती किया जाता है। फिर इस जूट की खेती का जब जूट का खेती किया जाता है तो जूट को काटा कब जाता है, इस प्लांट को, इस पौधा को, तब जब यह फल देता है ना उस टाइम इसको क्या किया जाता है, कटाई किया जाता है। कटाई करने के बाद क्या किया जाता है, इसको जल में डुबा कर रख दिया जाता है कुछ दिन के लिए। फिर जब इसको जल से निकाला जाता है तो इससे क्या होता है, फिर इस जल से इसको निकाल देने के बाद अपने हाथ से इसको क्या करते हैं, यहाँ से बहुत सारे तंतु को निकालते हैं, मतलब रेशों को निकालते हैं ना, अलग करते हैं। तो सबसे पहले क्या करते हैं, इसको कब काटते हैं और उगाया कब जाता है, वर्षा ऋतु के टाइम में। काटा कब जाता है, जब यह फ्लावर देता है, है ना, फूल देता है। और फिर इसको काटने के बाद क्या किया जाता है, पानी में डुबा कर रख दिया जाता है। फिर वस्त्र बनाने से पहले इन सभी तत्वों को तागों में परिवर्तित कर लिया जाता है। ऐसा कैसे किया जाता है, अब क्या करना है कि जितने भी आप देखें कि कपास का खेती है ना, कपास को देखें कि रुई कैसे बनाया जाता है, जूट को देखें कि जो है ना वो जूट से यहाँ पे तंतु को कैसे निकाला जाता है। अब इस तंतु से हमको क्या बनाना है, इस छोटे छोटे तंतु से क्या बनाना है, हमको तागा बनाना है। तो तागा को कैसे बनाना है, कैसे बनता है, फिर इस तागा से वस्त्र कैसे बनता है, उसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूंगी। I hope कि आपको इतना अच्छा से समझ में आ गया होगा। तो thank you for watching my video, please like, subscribe और share and take care. Bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।